Hello dear students, how are you? Myself Meet sir. तो स्टूडेंट्स आप सभी बच्चों का स्वागत है मेरे YouTube channel MG's maths tutorial पे, जिसमें स्टूडेंट्स आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि जेई की एग्जाम में पूछे गए सारे questions of differentiation. स्टूडेंट्स आज हम सिर्फ वही क्वेश्चन जेई एग्जाम के करेंगे जो सिर्फ डिफरेंशिएशन के रिलेटेड है। तो स्टूडेंट्स चलिए हम और आप मिलकर स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। यहाँ पे आपको क्वेश्चन वन दिख रहा है, if two y is equals to cot inverse of under root three cos x plus sine x upon cos x minus under root three sine x the whole square where x belongs to zero to pi by two, then d y by d x, यानी आपको dy by D x की वैल्यू यहाँ से निकालनी है। तो स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आपको एग्जैक्ट यहाँ पे ये समझना है कि आपका x है वो zero to pi by two के बीच में है। ओके, अब हम बात करें स्टूडेंट्स यहाँ पे क्वेश्चन में मुझे जो गिवन है वो आगे है कोट इनवर्स, यानी यहाँ पे मुझे कोट लाना होगा या फिर मुझे यहाँ पे टेन लाना होगा। तो वो करने के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ स्टूडेंट्स, मैं यहाँ पे जितने भी सारे टर्म दिख रहे हैं वो सारे टर्म को डिवाइड करता हूँ कोस एक्स से। सर ऐसा क्यों कर रहे हो आप? कोट अगर मुझे टेन एक्स लाना है स्टूडेंट्स, अगर मुझे टेन एक्स लाना है तो मुझे डिवाइड करना होगा कोस एक्स के, अगर मुझे स्टूडेंट्स यहाँ पे कोट एक्स लाना है तो मुझे डिवाइड करना होगा साइन एक्स से। लेकिन स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पे आपको कोस एक्स से डिवाइड करके दिखाया हुआ है, आप कोस एक्स से डिवाइड करके खुद वैल्यू निकाल सकते हो, राइट स्टूडेंट्स। तो चलिए मैं यहाँ पे जो मेरे पास क्वेश्चन में जितने भी सारे टर्म है यानी न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर दोनों को डिवाइड कर रहा हूँ कोस एक्स से, तो ये क्या होने वाला है sir, two y as it is रहेगा, cot inverse of under root three cos x by cos x ये तो वन हो गया, तो इसका मतलब यहाँ पे सिर्फ मेरे पास रूट थ्री ही रहने वाला है, और यहाँ पे sine x upon cos x ये हो गया टेन एक्स, और डिनोमिनेटर में students cos x by cos x करो तो आपको आंसर मिलेगा वो वन होगा, और ये under root three sine x by cos x होते ही ये हो जाने वाला है under root three tan x. यहाँ पे होल ब्रैकेट का स्क्वायर मैंने एज इट इज रखा हुआ है। आगे बात करें स्टूडेंट्स, मेरे पास यहाँ पे टू वाई है। ओके, अब यहाँ पे कोट इनवर्स एक्स बन चुका है, लेकिन मुझे तो यहाँ पे थोड़ा सा ये समझना भी जरूरी है कि सर यहाँ पे फॉर्मूला जनरेट हो चुका है। कौन सा फॉर्मूला है? टेन ए प्लस बी, याद करो students, tan A plus B का फॉर्मूला था tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. यहाँ पे मुझे कुछ ऐसा ही दिख रहा है, लेकिन मुझे सिर्फ टेन वाली टर्म बनानी पड़ेगी। तो यहाँ पे देखो स्टूडेंट्स, टू वाई मैंने as it is, cot inverse x भी एज इट इज रखा हुआ है, यहाँ पे सिर्फ लिख दिया है tan of pi by three plus x, ये उसका फॉर्मूला यहाँ पे जनरेट हो चुका है, राइट। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स आगे कि यहाँ पे मेरे पास कोट इनवर्स एक्स है तो यहाँ पे मुझे कोट एक्स चाहिए, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो यहाँ पे कोट इनवर्स एक्स है तो यहाँ पे आप टेन इनवर्स एक्स ला दो। इसका मतलब मुझे एक फॉर्मूला याद आ रहा, आ रहा है, चैप्टर नंबर टू से था वो, cot inverse x plus tan inverse x is equal to pi by two. तो मैं स्टूडेंट्स यहाँ पे कोट इनवर्स की जगह पे ऐसा लिख सकता हूँ pi by two minus tan inverse x, मेरा एक्स ये एज it is रहेगा। ओके, तो मैंने ये कोट इनवर्स को लिख दिया है pi by two minus tan inverse of tan pi by three plus x the whole square, जो आप यहाँ से देख सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, अब two y as it is यहाँ पे रहने वाला है और यहाँ पे tan inverse of tan x, वो आप जानते हो students tan inverse of tan x की वैल्यू क्या होगी, tan inverse of tan x is equals to हम यहाँ पे लिख सकते हैं एग्जैक्ट एक्स, लेकिन कब, जब मेरा interval negative pi by two to positive pi by two में है, तब मैं ऐसा लिख सकता हूँ, राइट। आपको समझ में आ गया स्टूडेंट्स? ओके, अब देखो, लेकिन स्टूडेंट्स मेरे पास यहाँ पे जो गिवन इंटरवल है वो है zero to pi by two, इसका मतलब यहाँ पे तो ये एग्जैक्टली लाई करेगा। ओके, अब बात करते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पे pi by two as it is रहने वाला है, ऑफ टेन एक्स का मतलब होगा स्टूडेंट्स एक्स। ओके, अब देखो pi by six minus x the whole square हो चुका है, मुझे सिर्फ यहाँ से अब डिफरेंशिएट करना है। स्टूडेंट्स डिफरेंशिएशन बहुत आसान है, यहाँ पे टू वाई का आप जब भी डिफरेंशिएट करते हो तो वो हो जाने वाला है टू वाई डैश, और इसका डिफरेंशिएशन होगा x to the power n की मेथड से, तो ये होने वाला है two bracket of pi by six minus x into ये फंक्शन का अभी बाकी है, इसका मतलब एक्स का हम करने वाले हैं माइनस वन। तो स्टूडेंट्स यहाँ से आप अगर माइनस वन को अंदर मल्टीप्लाई करते हो ब्रैकेट में तो आपको आंसर मिलने वाला है x minus pi by six. तो राइट, ये हो गया x minus pi by six, it means option C is a correct option. Okay, now we will discuss about question number two. तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको क्वेश्चन कुछ इस मेथड से गिवन है, if f of one is equals to one, f of f dash one is equals to three, then f of f of f of x plus f of x square is equals to y. ये आपको फंक्शन इस तरह से गिवन है। What is the derivative of the function at x is equals to one. सबसे पहले हमें गिवन फंक्शन का डिफरेंशिएट करना है, उसके बाद जिधर भी मुझे x दिखेगा वहां पे मैं वन वैल्यू पुट करूंगा तो मुझे मिल जाएगा f of one. तो चलिए स्टूडेंट्स अब देखते हैं सॉल्यूशन की ओर। आप यहाँ से देख सकते हो स्टूडेंट्स यहाँ पे मुझे y is equals to function कुछ इस तरह से गिवन है, f of f of f of x plus f of x square. अब इसका जब हम डिफरेंशिएट करते हैं स्टूडेंट्स तो ये होने वाला है y dash, और यहाँ पे जो होगा इसमें हम चेन रूल अप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स तो ये होने वाला है फर्स्ट का डेरिवेटिव, बाकी के सारे टर्म एज it is, उसके बाद इनटू में हम करेंगे इसका डेरिवेटिव, बाकी के सारे टर्म एज it is, और उसके बाद स्टूडेंट्स हम जो करने वाले हैं वो ये फंक्शन का डेरिवेटिव हो जाएगा। ओके, तो देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे एफ डैश ऑफ यानी ये फंक्शन का मैंने डेरिवेशन किया है, बाकी के सारे टर्म एज it is, इसका मतलब f dash of f of f of x, उसके बाद ये फंक्शन का हमें करना है डेरिवेटिव यानी into f dash of f of x, उसके बाद स्टूडेंट्स मुझे ये इतना जो फंक्शन रह गया था ये फंक्शन का मुझे करना है डेरिवेटिव, तो ये होने वाला है एफ डैश एक्स। यहाँ पे मैंने स्टूडेंट्स चेंज रूल अप्लाई कर दिया हुआ है। उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे अगर मैं इसके डेरिवेशन की बात करूँ तो वो x to the power n की मेथड से उसका डेरिवेशन होने वाला है टू एफ ऑफ एक्स। अभी भी ये एफ ऑफ एक्स का डेरिवेशन बाकी है तो मैंने कर दिया है एफ डैश एक्स। अब जिधर भी मुझे स्टूडेंट्स एफ ऑफ एक्स यानी एक्स जिधर भी दिखे उधर मैं वन प्लेस कर रहा हूँ। तो देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं अगर वन प्लेस करता हूँ तो एफ ऑफ वन हो जाएगा इतना वैल्यू, लेकिन एफ ऑफ वन का आंसर तो ऑलरेडी वन गिवन है, इसका मतलब ये वैल्यू पूरी हो गई वन। तो इसका मतलब ये भी again f of one generate हुआ। तो sir again f of one का आंसर मैं लिखने वाला हूँ वन, तो यहाँ पे ये सारी वैल्यू जो आपको दिख रही है वो सारी वैल्यू वन हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है एफ डैश वन। अगर हम यहाँ पे x की वैल्यू वन रखते हैं तो ये होने वाला है एफ ऑफ वन, लेकिन सर एफ ऑफ वन का आंसर तो वन ही आता है, इसका मतलब ये सारी वैल्यू जो आपको दिख रही है वो वैल्यू हो गई वन, यानी एफ डैश वन। और यहाँ पे अगर मैंने वन प्लेस किया हुआ है तो एफ डैश वन, इसका मतलब एफ डैश वन का आंसर तो थ्री है, तो मैंने एग्जैक्ट थ्री यहाँ पे लिख दिया हुआ है। बाकी स्टूडेंट्स यहाँ पे जब भी हम एफ ऑफ एक्स की जगह पे वन प्लेस करते हैं तो एफ ऑफ वन का आंसर तो वन मिलने वाला है, तो two as it is, f of one का आंसर मैंने यहाँ पे वन लिखा हुआ है और यहाँ पे एफ डैश वन का आंसर आएगा थ्री। अब सिंपल स्टूडेंट्स आप मल्टीपल कर दो सारी वैल्यू जो आपके पास गिवन है उसी का। यहाँ पे देखो एफ डैश वन का आंसर थ्री, यहाँ पे अगेन एफ डैश वन का आंसर थ्री, यहाँ पे थ्री मेरे पास पड़ा ही था और ये सिक्स। अब थ्री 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 इन तीनों का मल्टीप्लाई होता है ट्वेंटी सेवन प्लस सिक्स करो, आपको आंसर मिलेगा थर्टी थ्री। तो स्टूडेंट्स आप चेक करो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो। Yes sir, option A is a correct option. Students ये जो क्वेश्चन नंबर वन एंड टू हमने सॉल्व किए वो एग्जाम जे डबल एग्जाम 2019 में पूछे गए क्वेश्चंस है, राइट। चलिए अब बात करते हैं और क्वेश्चन के ऊपर। तो स्टूडेंट्स अब हम देखते हैं x is equal to मेरे पास क्वेश्चन कुछ इस तरह से गिवन है three tan t, y is equals to है three sec t, then d two y upon d x square. It means मुझे सेकंड डेरिवेटिव फाइंड करना है at t is equals to four. यहाँ पे गलती से x है लेकिन आपको फाइंड करना है t is equals to pi by four. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो आपको जो x given है वो कुछ t के फॉर्म में है या फिर थीटा की फॉर्म में होता है, तो हम इसे बोलते हैं the given equation is in the form of parametric. Yes, इसका मतलब आपका जो इक्वेशन है, आपको जो फंक्शन गिवन है वो function as a parametric form आपको गिवन है। ओके, लेकिन आपको यहाँ पे फाइंड करना है d square y upon d x square. It means आपको फाइंड करना होगा d x upon d t, उसके बाद d y upon d t, उसके बाद स्टूडेंट्स हम फाइंड कर सकते हैं d y by d x. तो चलिए स्टूडेंट्स अब देखते हैं यहाँ पे मेरे पास क्वेश्चन में जो फंक्शन था मैंने यहाँ पे वही लिखा हुआ है, x is equals to three tan t, y is equals to three sec t. अब इसका डेरिवेटिव मैं करने वाला हूँ x के रिस्पेक्ट में, सॉरी t के रिस्पेक्ट में, तो क्या होगा d x upon d t, it means ये हो जाएगा three sec square t, d y upon d t करेंगे स्टूडेंट्स तो ये हो जाने वाला है three sec t into tan t, जो आप यहाँ से देख सकते हो। राइट स्टूडेंट्स, अब देखो यहाँ पे आपको dy by D x की वैल्यू निकालनी होगी, तो आप किस तरह से निकालते हो sir, d y by d x is equals to d y upon d t upon d x upon d t. ये दोनों वैल्यू मेरे पास पड़ी हुई है, तो यहाँ पे three sec t into tan t मैंने वैल्यू प्लेस की हुई है।
और dx upon D T की वैल्यू होती है थ्री सेक्स स्क्वायर टी, वो मैंने यहाँ पे रखी हुई है। तो students three three cancel out हो गए, वन टाइम सेक टी भी कैंसिल हो गया, इसका मतलब आपके पास वैल्यू बची है tan t upon sec t. जब भी आप tan t upon sec t को साइन कॉस में कन्वर्ट करते हो तो आपको जो आंसर मिलेगा वो कुछ होगा साइन टी, यानी आपको dy by D x का आंसर अभी मिल चुका है। आपको फाइंड क्या करना है सर, मुझे तो सेकंड डेरिवेटिव फाइंड करना है। Okay, d square y upon d x square find करना है आपको, यानी यही फंक्शन का differentiation with respect to x, इसका मतलब हम फाइंड करेंगे d by d x of sine t. अगर ये फंक्शन का आप differentiation with respect to x find करते हो तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि साइन टी का डिफरेंशिएशन तो कोस टी हो जाएगा, लेकिन ये जो आपके पास टी बचेगा उसका x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन मत भूलना, ये d t upon d x almost होगा ही होगा, राइट। आप गलती से थोड़ी जल्दबाजी में ये स्टेप भूल जाते हो और सीधा कोस टी ये आपका आंसर आ जाता है और कोस टी की भी जगह पे आप pi by four value put करके आंसर दे देते हो, राइट। अब d t upon d x sir ये कुछ देखा हुआ है मैंने, यहाँ पे d x upon d t की वैल्यू निकाली थी, ओके, तो मैं यहाँ पे उसकी रेसिप्रोकल करता हूँ तो मुझे मिल जाएगा d t upon d x. Yes sir, तो ये कोस टी मैंने यहाँ पे एज it is रखा हुआ है, d t upon d x की वैल्यू मतलब ये वैल्यू का आपको लेना है रेसिप्रोकल, तो वो क्या हो जाने वाला है one upon three sec square t. Okay sir, ये सेक्स स्क्वायर को अगर ऊपर जाने दे तो ये हो जाने वाला है cos square t. Okay sir, तो ये कोस स्क्वायर इंटू कोस, ये दोनों का मल्टीप्लर हो गया cos cube t upon three. अब मुझे सिर्फ x की जगह पे पाई बाई फोर रखना है स्टूडेंट्स, बहुत ही आसान क्वेश्चन हो गया आपके लिए। जहां भी आपको t दिखे उधर पाई बाई फोर लिखो, it means cos cube pi by four, ये आपका आंसर हो जाएगा one upon two root two और इसके मल्टीपल में होगा three, it means your answer is one upon six under root two. तो इसमें से देखो स्टूडेंट्स कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, yes option D is the correct option. Okay, now we will going for our next sum which is question number four. ये क्वेश्चन स्टूडेंट्स जो आप देख रहे हो ये जेईई एग्जाम 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है स्टूडेंट्स ये। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को समझने की कोशिश करें। For x belongs to zero to one by four differentiation of y is equals to tan inverse six into x into under root x upon one minus nine x cube is g of x into under root x. यानी यहाँ पे मुझे ये गिवन फंक्शन का डिफरेंशिएशन ऑलरेडी दे दिया है, वो फंक्शन का डिफरेंशिएशन कुछ ये मिल रहा है, कौन सा, g x into under root x. आपको तो फाइंड करना है जी ऑफ एक्स, यानी जी एक्स की वैल्यू क्या होगी वो आपको निकालनी है। यानी यहाँ से आप समझ सकते हो स्टूडेंट्स आपका जो कुछ भी आंसर आने वाला है वो आंसर कुछ अंडर रूट के फॉर्म में रहेगा। तो देखो यहाँ पे मुझे क्वेश्चन में जो फंक्शन गिवन था सबसे पहले मैं उसी को मेंशन कर रहा हूँ।
यहाँ पे y is equals to tan inverse of six into x into under root x upon one minus nine x cube मेरे पास था। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे जो मैं स्टेप करने जा रहा हूँ वो very very most important step रहेगा आपके लिए। क्यों? देखो, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे टेन इनवर्स एक्स गिवन है तो मुझे अंदर कुछ टेन के फॉर्म में लाना पड़ेगा तो मेरा सम बहुत आसान हो जाएगा। स्टूडेंट्स आपने ये टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, क्या था two tan tan inverse x? Sir मुझे ये फॉर्मूला याद आ रहा है, tan inverse of two x upon one minus x square कुछ इस तरह से था। ओके सर, मेरे पास यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन सिक्स तो है, अगर मैं इसको टू के फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो कर सकता हूँ। अगर यहाँ पे मैंने टू को एज it is रख दिया, इसका मतलब अब मेरे पास क्या वैल्यू बचती है? देखो मेरे पास ये गिवन था six into x into under root x, जिसमें से मैंने टू को ले लिया है बाहर, इसका मतलब यहाँ पे मेरे पास बचने वाला है थ्री। और ये स्टूडेंट्स इन दोनों को अगर आप मल्टीप्लाई कर दो तो ये x to the power one by two है और ये x to the power one है। इन दोनों का एडिशन करो तो आपको x to the power three by two कुछ इस तरह से मिलेगा। इसका मतलब ये आपका x हो गया जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, राइट। अब हम इसी वैल्यू को यहाँ पे प्लेस करेंगे और चेक करेंगे क्या मेरा आंसर वही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो स्टूडेंट्स बहुत ही ईजी हो जाएगा ये सब। तो y is equals to tan inverse of two x upon one minus x square. यहाँ पे ये टू को आगे आने दो तो ये हो जाएगा nine x cube. Exactly perfect आ रहा है जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है। ओके, तो इसमें कोई स्टूडेंट्स वो बात नहीं है कि ये सम डिफिकल्ट होगा, बहुत आसान सा सम हो गया है। इसको हम लिख सकते हैं टू टेन इनवर्स एक्स, इसका मतलब टू टेन इनवर्स एक्स की जगह पे हम लिखेंगे three x to the power three by two. अगर मैंने इतनी वैल्यू यहाँ पे रख दी तो मेरे जो अब तो सिर्फ मुझे डिफ्रेंशिएट ही करना है ये फंक्शन को, तो डिफ्रेंशिएशन क्या होगा सर, y का डिफ्रेंशिएशन होगा y dash और टेन इनवर्स एक्स का differentiation one upon one plus x square, लेकिन x की जगह पे सिर्फ इतनी वैल्यू ही आने वाली है। अब ये इसका अभी इसका अभी अभी डिफ्रेंशिएशन बाकी है। अगर three x raise to three by two का हम डिफ्रेंशिएट करते हैं तो वो होगा three into three by two raise to three by two into x raise to one by two, जो हमने x to the power n की मेथड से किया हुआ है, राइट। तो देखो यहाँ से ये टू और ये टू तो कैंसिल हो जाने वाला है। मेरे पास कितनी वैल्यू बचती है सर, ये है यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये x to the power one by two को हम लिखेंगे अंडर रूट एक्स और डिनोमिनेटर में स्टूडेंट्स ये क्या हो जाने वाला है सर, डिनोमिनेटर में अगर आप ये टू टू को कैंसिल कर दो और ये टू के यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाने वाला है one plus nine x cube. इसका मतलब स्टूडेंट्स मुझे क्वेश्चन में कुछ गिवन था उसके अभी उसके ऊपर गौर करो तो आपको जो कुछ भी फंक्शन यानी जो फंक्शन का डेरिवेटिव आपको गिवन था वो कुछ इस तरह से था g x into under root x, जिसमें से आपके पास अंडर रूट एक्स आ चुका है, तो बाकी की सारी वैल्यू हमारे लिए जी एक्स की हो जाएगी। इसका मतलब यहाँ पे जो आपको दिख रहा है nine upon one plus nine x cube, ये वैल्यू मेरे लिए जी ऑफ एक्स की वैल्यू हो जाने वाली है। तो देखो स्टूडेंट्स यहाँ पे कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, yes option A is the correct option, nine upon one plus nine x cube, यहाँ पे क्यूब आएगा गलती से शायद।
स्क्वायर हो चुका है, राइट। तो स्टूडेंट्स यही मेरा आंसर हो गया। Thank you very much for watching this video students.